नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने यूट्यूब चैनल देश की शान हमारे किसान में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे लहसुन में आगे क्या तेज़ी मंदी रह सकती है या क्या भविष्य रह सकता है, और कुछ आंकड़े आपको पिछले दिनों के भी बताएंगे कि लहसुन में कैसा उतार चढ़ाव रहा है तथा आगे 2021 में पूरे में क्या संभावना बन सकती है। दोस्तों, हमारा मकसद किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है तथा यह जो हमें फीडबैक मिले हैं और जो आंकड़े हमें मिले हैं उसके आधार पर हमने ये रिपोर्ट तैयार की है कि बुआई कितनी हुई है, उत्पादन कितना निकल रहा है, उसके हिसाब से हमने ये रिपोर्ट तैयार की है। इसलिए किसान भाई और व्यापारी भाई अपना व्यापार स्वविवेक से करें और अपना भी गणित लगाकर ही व्यापार करें दोस्तों। तो आगे बात करते हैं दोस्तों, यदि हम बुआई की बात करें तो बुआई इस वर्ष पिछले साल की तुलना में लगभग डेढ़ गुना हुई है, जो कि मतलब ज़्यादा है पिछले साल से। और यदि हम उत्पादन की या जो आंकड़े हमारे पास आए हैं उनकी बात करें तो उत्पादन इस वर्ष दोस्तों कम निकल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कम निकल रहा है पिछली बार से, और क्वालिटी भी थोड़ी हल्की आ रही है, क्योंकि दोस्तों मौसम लहसुन के हिसाब से इस वर्ष अनुकूल नहीं रहा है। बोवनी होने के बाद में बारिश ज़्यादा गिर गई थी कुछ क्षेत्रों में और कुछ क्षेत्रों में कम गिरी थी, वहाँ पर भी लहसुन का उत्पादन प्रभावित हुआ है। तो दोस्तों बारिश के कारण उत्पादन कम हुआ है। यदि बोवनी ज़्यादा हुई थी पर उसके बाद जो बारिश हुई उससे उत्पादन कम निकला है दोस्तों। दोस्तों कोई सी भी फसल हो उसके भाव दो या तीन चीज़ों पर निर्भर करते हैं, जैसे कि उसकी मांग और पूर्ति। यदि मांग अधिक हो और पूर्ति कम हो तो भी भाव बढ़ जाते हैं दोस्तों, और यदि मांग और पूर्ति समान हो तो जो भाव चल रहे हैं वही चलते रहते हैं। और यदि पूर्ति अधिक हो जाए और मांग आगे कम पड़ जाए दोस्तों, तो फिर हमें भाव डाउन देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। और दूसरा कारण बनता है दोस्तों सरकारी नीतियाँ। यदि सरकारी नीति में मतलब जैसे यदि निर्यात पूरी तरह से खोल दिया जाए या माल को विदेशों में भेजने के लिए प्रोत्साहित किया जाए तो भी आगे मांग बढ़ सकती है और उसके कारण भाव अच्छे हमें मिल सकते हैं। और यदि निर्यात को पूरी तरह से ठप कर दिया जाए तो भी हमें भाव में कमी देखने को मिलती है, क्योंकि फिर घरेलू मांग ही हमें पूर्ति करनी होती है, बाहर नहीं भेजा जाता है माल। तो दोस्तों पिछले तो दोस्तों पिछले कुछ दिनों की यदि हम बात करें तो आज से एक महीने पहले अच्छे भाव मिल रहे थे किसान भाइयों को और उनके उपज का उनको अच्छा दाम मिल रहा था, क्योंकि आवतें लगातार कम बनी हुई थी और आगे माल की डिमांड थी दोस्तों। लेकिन इस समय थोड़ी आवकें बढ़ चुकी हैं, मंडियों के गेट लगातार बंद रहे हैं, जिसके कारण आवकों का प्रेशर बढ़ गया है और जिससे कि हमें भाव में लगातार छोटी-छोटी मात्रा में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। यह गिरावट हमें देसी माल में ज़्यादा मिल रही है, क्योंकि ऊटी मालों में अभी भी मांग बनी हुई है, जो कि कर्नाटक में जो हमारे यहाँ से गीला माल लेकर बोवनी की जाती है उसका कार्य अभी चल रहा है लगातार।
तमिलनाडु।
उसके कारण ऊटी मालों में दोस्तों इतना हमें भाव टूटते हुए देखने को नहीं मिले हैं, जबकि देसी में हमें बहुत ज़्यादा भाव टूटते हुए देखने को मिले हैं। तो कुछ दिनों पहले आवक कम थी तो भाव ऊंचे बने हुए थे, फिर आवक बढ़ी दोस्तों तो हमें भाव डाउनफॉल देखने को मिला, उतरते हुए देखने को मिले। और अभी की स्थिति करें जो उन्नीस बीस या तारीख है उनकी बात करें दोस्तों, तो उसमें हमें एक स्थिरता देखने को मिली है, क्योंकि आवक में की आवक में भी दोस्तों स्थिरता हो गई है, तो हमें अभी भी इसमें स्थिरता भाव भाव में भी स्थिरता देखने को मिली है दोस्तों। दोस्तों लगातार आवकों का फेसर था, उसके कारण भाव डाउन हमें देखने को मिले हैं, जिसके कारण कि भाव काफ़ी कम हो गए हैं, जिससे कि किसान भाइयों ने निर्णय ले लिया है कि वो माल पूरा पका कर ही ले जाएंगे, जिससे मंडियों में अभी आवक कम हुई है, जिससे कि एक दो दिन में ही 400 से 500 रुपये हमें वापस से ऊपर उठते हुए भाव देखने को मिले हैं। तो दोस्तों ये था पिछले दिनों का गणित कि भाव यदि आवक कम होती है तो बढ़ जाते हैं और आवक ज़्यादा होती है तो भाव घट जाते हैं। अब यदि हम आगे की बात करें तो आगे हमें एक से दो महीने यही समान भाव देखने को मिलेंगे, जिसमें कि हमें हज़ार से दो हज़ार रुपये या पंद्रह सौ रुपये तेज़ी देखने को मिल सकती है, या कभी-कभी आवकों का फेसर हो तो चार सौ से पाँच सौ रुपये टूट भी सकते हैं। और ये लहसुन में चार सौ से पाँच सौ रुपये मायने नहीं रखते हैं दोस्तों। तो आगे यदि दो हज़ार इक्कीस की पूरी बात करें दोस्तों, तो आगे मई जून में हमें अच्छी डिमांड, घरेलू डिमांड भी देखने को मिलेगी, और यदि सरकार निर्यात खोल देती है तो वो डिमांड भी हमें देखने को मिलेगी। और यदि पिछले साल की बात करें तो कोरोना वायरस के कारण जो हम पूर्ति नहीं कर पाए थे या जो मांग बाहर से नहीं निकल पाई थी, वो भी इस वर्ष से निकलेगी, जो कि किसान भाइयों के लिए खुशखबरी है दोस्तों। तो उसके कारण भी हमें तेज़ी का माहौल देखने को मिल सकता है, जो कि पिछले साल हुआ था, और लहसुन एक बार अच्छी तेज़ी के साथ भी दोस्तों बिक सकता है। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। दोस्तों यदि आपका कोई सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें, ताकि वो भी इस जानकारी का लाभ ले सकें। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे दोस्तों। धन्यवाद।